हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे। आज हम आपको बताएंगे रनिंग कैसे करें और इस दौरान अपने आप को कैसे रखें। अगर आप नियमित रूप से रनिंग करते हैं तो फिर आपको अपने जूते का चुनाव सही ढंग से करना चाहिए। आम जूते और रनिंग के जूते में फर्क होता है। दौड़ने के लिए अगर आप सही जूते का चुनाव नहीं करेंगे तो इससे टखने और दूसरे जोड़ों पर दबाव पड़ेगा। और हाँ, अगर आप पहली बार दौड़ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा दौड़ने को लेकर सावधान रहें, इससे आपके मसल्स को नुकसान पहुंच सकता है। साथ ही अगर आप रेगुलर रनिंग सेशन शुरू करने वाले हैं तो विशेषज्ञों से परामर्श लेने के साथ साथ थोड़ा रिसर्च भी कर लें। अगर आप रनिंग को लेकर सीरियस हैं तो फिर आपको रनिंग के हाव भाव और इसके बुनियादी तकनीक के बारे में भी विशेषज्ञों से सलाह लें। अगर आप नए हैं तो रनिंग से पहले थोड़ा वार्म अप जरूर कर लें, इससे आपके शरीर की अकड़न खत्म होगी और मसल्स में लचीलापन आएगा। एक नए लोग सामान्य गलती यह करते हैं कि बहुत जल्दी बहुत ज्यादा दौड़ लेते हैं। अगर आप लंबे समय तक अपनी रनिंग को जारी रखना चाहते हैं तो ऐसी गलतियों से बचें। अगर आप नए हैं तो फिजिकल फिटनेस के अभाव में आपके शरीर और मसल्स में अकड़न होगी। नियमित रूप से रनिंग शुरू करने से पहले इस अकड़न को हटाने के लिए स्ट्रेचिंग करनी चाहिए। दो, रनिंग शुरू करने के बाद लोग दूसरी गलती यह करते हैं कि अच्छे से भोजन नहीं करते। अगर आपने रनिंग शुरू कर दी है तो फिर आपको प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर आहार लेना चाहिए। यह एक तरह का ईंधन है जिससे दौड़ने के दौरान हमारे शरीर का ऊर्जा मिलती है। तीन, नए लोगों के साथ साथ नियमित रूप से दौड़ने वाले भी एक सामान्य गलती करते हैं, वह अपने जूते को नजरअंदाज कर देते हैं। आमतौर पर रनिंग की शुरुआत करने वाले तो कोई भी जूता पहनकर दौड़ना शुरू कर देते हैं। अगर आपका जूता उचित नहीं है तो आपको कई सारी फिजिकल इंजुरी हो सकती है। चार, लोग अपने ड्रेस के मामले में भी गलतियां करते हैं। अगर आप रेगुलर रनिंग करते हैं तो अच्छी फिटिंग वाली ड्रेस ही पहने। ऐसे ड्रेस जो नहीं ज्यादा चुस्त हो और नहीं ज्यादा ढीला। आपको सिर्फ और सिर्फ उन्हीं ड्रेस का चयन करना चाहिए जो रनिंग के उद्देश्य से डिजाइन किए गए हों। पाँच, अगर आप लंबे समय तक रनिंग जारी रखना चाहते हैं तो आपको रनिंग पोस्चर के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। सही जानकारी के अभाव में शरीर पर दबाव ज्यादा बनेगा। रनिंग के दौरान अपने शरीर को रिलैक्स और सीधा रखें। छह, रनिंग के दौरान कभी भी जमीन पर जोर से पैर न पटकें, इससे आप परेशानी में पड़ सकते हैं और शरीर पर दबाव भी बढ़ेगा। यह गलती आमतौर पर हर कोई करता है, इससे आपकी जोड़ और हड्डियां चोटिल हो सकती है। सात, रनिंग के दौरान एक और बात का ध्यान रखें, कभी भी बहुत तेज न दौड़ें।
इससे शरीर पर अतिरिक्त दबाव पड़ेगा और आप जल्दी थक भी जाएंगे। बहुत तेज दौड़ने पर आपका शरीर भी दुखेगा और दिन भर आलस्य हावी रहेगा। आप सबसे निवेदन है कि इस वीडियो को आप सोशल मीडिया जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, गूगल और व्हाट्सएप पर शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.